नमस्कार विद्याथी मिद्रो आगर आपड़े अंतर विश्य अभ्यास करी गया अवे आपड़े जोईचे के आपणी आसपास कई गतिसिल वस्तुओ छे तो प्रवुर्ती मां समझे के स्थीर वस्तुओ और गतिसिल वस्तुओ विश्य नी समझ मेड़ी आपड़े तो पद्धतिनी अंदर तमारी जोएली वस्तुओ तमारी आजपास मां जोवा मता सचीवो वस्तुओ अने अन्य पदार्थ होय छे अपरेनी यादी बनावनी छे तो आ वस्तु उमाथी कई वस्तु स्थीर छे, यलेके स्थीर होय छे, त्यानी त्यांज रहे छेने कई वस्तु पोते गती सिल्ट छे ना विशे जईशूं गर, टैबर, गडिया, गडियार, स्कुल बैग, बरबर बते दोडो, पाटली, तैमा चौपडी वगेरे पते स्थीर वस्तुओ छे ते देर उर्ती चकली, गरियार ना, सैकन काटो, मच्छर, उर्ता पतंगिया, पाणी ना तरती मासली, बरबर छे, चालती रेल गाडी, पच्छी दोडो, गोडो, वगेरे गती सिल वस्तु तरीकी ओर खाये छे तो निना एक स्थान थी विजास्थान जती वस्तुओ ने गती सिल वस्तुओ तरीकी ओर खाये छे, जारे एक स्थाने रहली वस्तुओ ने स्थीर वस्तुओ कईवामा आपती पर छे तेवरी ते आपने जोई सेकें छेके आवे प्रवुरूती छो आमा कि इड़ी नी गतिनु निरिक्षान करो किड़ी कही रिते गति गत्ती गरे छे तो शाधन सामगरीमा आपने जोई सेके किड़ी, कागर, माटे किड़ी, कागर, खाण अने पैंसील लहिए छे पद्धधी मां अपड़े जोवान उचे के जमीन उपर एक सफेद कागर नी मोटी सीट पात्रों पची तेना उपर खांडना केटला दाना नाखो कीडियों आ खांडना दाना तरफ आकर्षा से अने तमें थोड़ी क्वार मां जे कागल नी सीट छे पतर पर गणी वधी कीडियों फरती जोई शको छो तो कीडि कोई एक कीडि ने कागल परती पसार थवी थई जाये तेम तरफ तरफ पेंसिल ना टपका मां तेने चिन करो तो किटलाक समय पछी कागल नी सीट ने हलावी ने खांडना दाना आने कीडियों ने दूर करोवा मां आविछे बरबर तो जेम जेम आपने टपका ले ले ये ना पछी ये माधी कागल नी सीट ने खांडना दाना छे येने दूर करी देवा मां उसे आ विविद बिंदू तमें जे कागल उपर अंकित करया हता तो निशाना नीचे ने तरफ जोके कीडि नी दिशा बतावे छे तमें जे टपका करो छोए तमने जे नीचे नी दिशा छे दिशा बतावे आनों काम करे छे तो दुरेला वक्र रेखा कीडि नो गती पत दर्सावे छे तो अवलोकन पती खरी सकाए के कीडि नो गती पत वक्र रेखा हो आए छे वरोबर लेके कोई एनी नियमित रेखा मा पते सीधी रेखा मा गती करतो न थी आम कीडि पते वक्र रेखा मा गती करे छे यो आपने समझी सक्ये छे पछी आपने जुए के गरतीना प्रकार हो, कया गया होई सके, तो सिता रस्ता उपर वाहान नी गती, कोई परेड ना सैने को ना मार्ष नी गती, अथवा तो कोई पत्थर होए तो पत्थर नी गती नूँ आपने अवलोकन करिये, तो 100 मिटर ड़ाड मा जो हरीफाई लागे प्रतिस पर्दकों पुति सिधी रेखामा द्वारता होई छे उलागे छे, तो आप बदा उदारों आपने समझावे छे के, जो आपने जानिये छे के आप वद्धी वस्तु ओ सिधी रेखामा गती करे छे, अने आप बद्धी रेखाव सिधी रेखामा सरर गती करता हवा शिर्जपाथीम यो जो लोगाद सुकंऑं धाम देज़ानचे लेधारी उसे genau का ऐसे शायो आंशायो कोशुरां जो स्यमुकरणाोर में है८े सा घ्रोकोणी स्लिखाएमना पथर्णे डोरीना तकड़ा नामो लेशरक हैं पत्थर ने गती ने द्यान थी जुगो अउलोकन पती खबर पड़े के पत्थर वर्तुडाकार मार्गने अनुसरी ने गती करे छे तो तम्या बदा उदारान पन गणा बदा जोई सको छोके गती मा पत्थर नुसरी अन्तर तमारा आथी समान रहे छे तो निर्णा एक करी सकेशी के दोरी बांदेली पत्थर ने हाथ वड़े गोर गोर फिरवो अने वर्तुडाकार गती तरीके अपड़े अने गोर खीये छे तो विजरीना पन्खाना पांख्या पर अंकित कोई चीनहनी गती, कोई गढ़ियालना सैकन काटानी गती आ बदीजे गती छे याने वर्तुडाकार गती तरीके उदारान तरीके आपड़े नू लही सकता होई ये छे विजली नवा पंखो तथा गडियार एक स्थानती बिदा स्थाने श्वयम गती करी सकता न थी परन्तु ये बोते पोतानी जग्या उपर अज खती करेचे वर्ठुरागार तो परन्तु पंखाना पांख्या फरेचे तथा गडियारना काटा पर फरेचे तो आपने जानी सकिये छे के जो आपने पंखाना पांखिया तथा गडियालना काटा उपर कोई जग्याय ने निशानी बनावी ये तो फरीव वकते पंखाने गडियालना कैंदरती तेनू चिन्हू अंतर समान रहतू होई छे लगे समान जगती पोते करता होई छे एक जग्याय थी बीजी जग्याय बरबल तो आर इते आपने कई सकिये छे के के किटला की सामा वस्तू एक निश्चित समय अंतराले पछी पोतानी गती नू पुंद्रा वर्तन करे छे एकनी एक जग्याय उपर वारम वार आवतू होई अने एक जग्याय वारम वार पुंद्रा वतन करतू होवा थी आवी गती ने आवर्त गती तरीके ओर खाये छे अवे दोरी थी बांदेलो एक पत्थर लो दोरी ने तमारा हाथमा पकड़ो अने पची पत्थर ने दोरी थी लटकवा दो बीजा हाथम वड़े पत्थर ने पची अने मुक्त करी ने छोड़ी दो तो अने एक लोलक तरीके काम करे छे लेके इंचिका नी जेंप होते गती करे छे एक जग्याय थी बीजी जग्याय पाचोय नी जग्याय अमुक अंतर सुधिच पोते गती करे छे तो आ लोलक मनोरंजन नी साथे आपने आवर्त गती समझवामा पन मदद रूप थाये छे तो कोई लोलक नी गती रुक्ष्णी साखाओनी अहिती तहीं लहरवानू निजका खाता बालाको होए नी गती सितारा सिताना तार्दनी गती वाक्ता वखते डोलनी जे गती अब अधिज गती मा आवर्द गती आपने जोई शक्ये छे जे आपड़ा उदार नों तरीके ओलखवामा आवे छे तो जैमा वस्तुओ एक निस्ति समय मा अंतराल मा पोतानी गती नूशुथाई छे पुंद्रा आवर्तन करे छे परबर सिलाई मसीन ने पोताना जग्या उपर पर रहे छे ज्यारे त्यानू पहलू वर्टुरा गती मा आपड़े जोई ये छे तो सिलाई मसीन मा ते पोतानी जग्या उपर रहे छे ज्यारे त्यानू पहलू वर्तुरा कार गती मा आपड़े होई छे त्यामा एक स्वाय पन होई छे जे यां शुदी पैडु फरे छे त्यां शुदी निरंतर उपर नीचे आ जे स्वाय छे थती आपड़े जोई सकी छे तो स्वाय छे पोते आवर्त गती करे छे जमिन उपर गबरता डड़ानी गती सडर रेखिये गती नी साथे वर्तुरा गती कर्थे कर पर आपने वर्ष्तुव पन करी शकाय छे केटलाक प्रकानी गतीना विशेणी पन आपने चर्चा करी छे तो आम समय साथे स्थिति मां जे फिर्फा थाय छे एने आपने गती करी छे पहला पदार स्थीर होई सके छे पछी एना मा कोई पन प्रकारनू बाईय अस्तरकारक बर लगारवा मा आवे तो पोते गती मा आवे छे तो आ रिते आपने अनो गती नो अप्यास करी सकता होई ये छे तो आ स्थिती मा थहेल आ परिवर्टन ने आपने अंतर मापन द्वारा समझी सक्किये छिए तो आना थी आपने एपन जानकारी प्राप्त थाये छे के कोई वस्तु केटली दिमी छे औने केटली जर्पी छे एपन गती आपने करी सक्या छे तो जमी नुपर जे गोकर गाये नी गती पतंग्यानु एक कुष्प पर्थी विजा कुष्प परड़ जवू नदीना प्रभामा नाना पत्थरों नी गती विमानमा हवामा जे विमाननु हवामा उँचाईये उड़ू जेट विमानना मार्क बनावुआ तो पुर्थ्वी नी आजु बाजु नी जंद्रनी गती आपना सरीनमा रुधीर नुपरिवहन वगेरे एक प्रकान नी गती तरीके उलखवामा आवे छे आब बद्धा जुदारान आपनी आजु बाजु थनारी गती दर्शावता कोई छे पनी उदारान मां तमने जुई शकोच पदार्थ छे पोते स्थीर नथी पोते कोई कने कई गती करतू आपने जोवा मरतू है छे तो आज आपाट पुर्णत हाई छे आभार